हेलो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे कुछ एमसीक्यूज़ की जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे वो Norcet हो, चाहे वो dsssb हो, चाहे वो एसजीपीजीआई हो, चाहे वो esic हो या फिर रेलवे हो। ये क्वेश्चन, आ, आपकी प्रैक्टिस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट है सारे स्टूडेंट से कि एग्जाम में हार्ड क्वेश्चन गलत होना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन सिंपल क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होना चाहिए, वो आपको बहुत लोगों से पीछे लेके चला जाता है। तो इसी के आधार पर जितना याद करो अच्छे से याद करो और क्लियर याद होना चाहिए, उसका आंसर आपको डायरेक्ट आना चाहिए। इसी का मतलब ये है कि आपको वो क्वेश्चन क्या है, टॉपिक क्लियर है। तो आइए शुरू करते हैं आज के सेशन का पहला क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है आपकी स्क्रीन पे, submerged portion, submerged portion of iceberg represent, submerged portion of iceberg represent, option A undiagnosed case, clinical case, dead case और ट्रीटेड केस। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर सारे ऑप्शन पे जाने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले अपन को पता होना चाहिए कि what is iceberg phenomena, कि आइसबर्ग फिनोमेना क्या है। आइसबर्ग फिनोमेना, आइसबर्ग फिनोमेना ये जानने के लिए अपन बात करते हैं कि आइसबर्ग फिनोमेना जो दिया गया था, इस तरह से एक आइस को शो किया गया है और नीचे ये पार्ट आइस का सबमर्ज्ड है, ये मर्ज्ड कहाँ पर है, that is in the sea, ये कहाँ पर प्रेजेंट है, सी बोला गया। तो वन थर्ड जो पार्ट है और नीचे कितना पार्ट है उस आइस का, टू थर्ड पार्ट है। आइसबर्ग फिनोमेना क्या दिखा था। अब वन थर्ड पार्ट ये है, इसका कुछ हिस्सा जो टिप बताया गया है वो कौन सी है, इनको बोला गया डेथ, और ये जो है ये है आइडेंटिफाई केस, इनको क्या बोल दिया गया, आइडेंटिफाइड केस बोल दिया गया, इनको बोला आइडेंटिफाइड केस बोल दिया गया। अब यहाँ पर ये जो आइडेंटिफाई केस है, भले ही वो हॉस्पिटल हो सकता है, भले ही वो लेब हो सकता है, चाहे वो फिजिशियन हो सकता है, इन सबने इनको क्या किया है, आइडेंटिफाई केस बोला गया, या फिर इनको बोल सकते हैं विजिबल केस। ये कौन से प्रॉब्लम्स हैं, ये विजिबल प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि अभी तक टू थर्ड जो हिस्सा है वो अनडायग्नोस्ड है। वो कैसा है, अनडायग्नोस्ड। टू थर्ड हिस्सा कैसा है, अनडायग्नोस्ड है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये अनडायग्नोस्ड, ये अभी तक आइडेंटिफाई नहीं किए गए, तो इनको ये भी बोला गया है इनविजिबल। क्या बोला गया, इनविजिबल बोला गया, या फिर इनको ये भी बोला गया हिडन, हिडन भी बोला गया, अनआइडेंटिफाइड, और क्या बोलते हैं इसको, अनआइडेंटिफाइड भी बोला गया। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आइसबर्ग फिनोमेना। वन थर्ड जो टिप है वो आइस का आउट ऑफ वाटर होता है और बाकी टू थर्ड हिस्सा जो होता है वो पानी के अंदर होता है। जो टू थर्ड हिस्सा है वो उन केस को बताता है जिन केसेस को अभी तक आइडेंटिफाई नहीं किया गया, जिन प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई नहीं किया गया, वो प्रॉब्लम इनविजिबल है, अनडायग्नोस्ड है, हिडन है, अनआइडेंटिफाइड है। ये सारे के सारे कितने हिस्सा होगा, टू थर्ड। बाकी जो वाटर है जो आइस को सराउंड किए रख रहा है, बाकी जो वाटर है आइस को सराउंड किए रख रहा है, ये किसको इंडिकेट कर रहा है, that is healthy population. ये किसको इंडिकेट कर रहा है, ये हेल्दी पॉपुलेशन को क्या कर रहा है, इंडिकेट कर रहा है। तो ये आइसबर्ग फिनोमेना है, तो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सब मर्ज्ड पोर्शन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, अनडायग्नोस्ड, अनविजिबल, अनआइडेंटिफाइड और हिडन केसेस। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, A option is the correct answer, जिसको अपन ने क्या बोला गया, अनडायग्नोस्ड केस। क्वेश्चन नंबर दो, very very important, birth weight of baby thousand to two thousand gram are terms. अगर बेबी का वेट हज़ार से दो हज़ार ग्राम के बीच में है तो उसको क्या बोला जाएगा। देखो अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू एच ओ या इंडिया की जो बर्थ वेट है वो माना गया है दो हज़ार से लेके तीन हज़ार ग्राम। नियोनेट का जो बर्थ वेट माना गया वो दो हज़ार से तीन हज़ार ग्राम बोला गया। अगर यह वेट पैंतीस सौ से ज़्यादा चला जाता है, यह वेट पैंतीस सौ ग्राम से ज़्यादा जाता है, इस मीन्स बेबी कैसा है, बेबी is obese. Baby को क्या बोल सकते हैं, ओबेस बोला गया। अब इससे नीचे जो लो बर्थ वेट है उनकी कुछ कैटेगरीज डिसाइड की गई है। ये तो ज़्यादा बर्थ वेट था, तो लो बर्थ वेट होता है उसकी कुछ कैटेगरीज डिसाइड की गई हैं। वो कैटेगरी कौन कौन सी है, देखो <coughs> सबसे पहले बात करते हैं नॉर्मल की। सबसे पहले बात करेंगे नॉर्मल की, तो 25 टू 30 हंड्रेड ग्राम ये तो क्या रहेगा आपका नॉर्मल बर्थ वेट रहेगा। अगर इसके बाद में बात करते हैं अपन लो बर्थ वेट बेबीज की, किसकी बात करेंगे, लो बर्थ वेट बेबीज की बात करेंगे। और लो बर्थ वेट बेबीज में क्या जाएगा, 2000 से लेके 2500 तक। अगर इतना बेबी का वेट है तो वो लो बर्थ वेट बेबी में है। इसके अलावा तीसरा जो क्लास है very low birth weight babies, इसमें क्या आएगा, इसमें आएगा आपका 1000 से लेके 2000 तक, 1000 से लेके 2000 ग्राम तक। अब इसके बाद में आता है extremely low birth weight babies. कौन सा आएगा, एक्सट्रीमली लो बर्थ वेट। तो क्वेश्चन कैसा भी आ सकता है, आपको सारे थ्योरी ये क्लियर होना चाहिए। अगर वेट बेबी का है 1000 ग्राम से कम, 1000 ग्राम से भी क्या है कम है, तो इसको बोलेंगे extremely low birth weight baby. इसको क्या बोल दिया जाएगा, extremely low birth weight baby. ये तो यहाँ पर ऑप्शन है low birth weight, low birth weight में क्या आ जाएगा, 2000 से 2500। वेरी लो बर्थ वेट ये आ जाएगा आपका 1000 से 2000। स्मॉल डेट्स ये प्रीटर्म को बोला गया। एक्सट्रीमली लो ये आएगा आपका बिलो 1000। तो यहाँ पर 1000 से 2000 दिया गया और 1000 से 2000 ये कौन से में आ जाएगा? Very low birth weight babies. कौन से में आएगा? Very low birth weight babies. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? The correct answer is option B, very low birth weight babies. अगला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसकी बात करेंगे अपन, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Vitamin K injection at birth administered to newborn. Vitamin K का जो इंजेक्शन है बर्थ के टाइम पे न्यूबॉर्न को क्यों एडमिनिस्टर्ड किया जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ ऑप्शन इसके देखते हैं पहले। To prevent excessive bleeding, increase immunity, prevent infection और करेक्ट माल न्यूट्रिशन। सो डायरेक्टली ऐसा कोई इंजेक्शन नहीं है जो इम्यूनिटी को बूस्टिंग करे या फिर इन्फेक्शन को प्रिवेंट करे या माल न्यूट्रिशन को करेक्ट करे। यहाँ पर विटामिन के जो है, मैं डायरेक्ट आंसर इसका बोलना चाहूँगा, ये किसको स्टॉप करने के लिए दिया जाता है? ये ब्लीडिंग को रिड्यूस करने के लिए दिया जाता है। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पॉइंट पाँच M L equal to one M G, point पाँच M L equal to one M G कैसा दिया जाता है? I am ये इंजेक्शन दिया जा रहा है। इसका रीज़न क्या है कि विटामिन के किसमें हेल्प करता है? विटामिन के का इंपॉर्टेंट फंक्शन है vitamin K help in clotting mechanism. किसमें हेल्प कर रहा है? क्लॉटिंग मैकेनिज्म में हेल्प कर रहा है। अब होता क्या है कि या तो ये इंजेक्शन फॉर्म में दिया जाए न्यूबॉर्न को, क्योंकि, क्योंकि न्यूबॉर्न विटामिन के का जो प्रोडक्शन है वो कहाँ पर होता है? इंटेस्टाइन में होता है। विटामिन के का प्रोडक्शन कहाँ पर होता है? इंटेस्टाइन में होता है। और इंटेस्टाइन में किसके प्रेजेंस में होता है? कुछ बैक्टीरिया की। किसकी प्रेजेंस में होता है? कुछ बैक्टीरिया की प्रेजेंस में होता है। लेकिन ये जो बैक्टीरिया विटामिन के के प्रोडक्शन के लिए रेस्पॉन्सिबल है इंटेस्टाइन में, ये न्यूबॉर्न की, ये न्यूबॉर्न की इंटेस्टाइन में डेवलप नहीं हो पाते हैं। ये न्यूबॉर्न के इंटेस्टाइन में डेवलप, डेवलप नहीं हो पाते हैं। और इसी डेवलपमेंट नहीं हो, क्योंकि उसकी जो न्यूबॉर्न के टाइम पे इंटेस्टाइन कैसी होती है? स्टीराइल होती है, वहाँ पर किसी प्रकार का बैक्टीरिया प्रेजेंट नहीं होता है। तो बैक्टीरिया नहीं होने के कारण विटामिन के का प्रोडक्शन भी नहीं होगा, और के का प्रोडक्शन नहीं होगा तो ये किसके थ्रू दिया जाएगा? इंजेक्शन के थ्रू दिया जाएगा। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट यही है कि ये ब्लीडिंग को मिनिमाइज करने के लिए दिया जाता है। किसको कम करने के लिए? ब्लीडिंग को डिक्रीज करने के लिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एडल्ट के अंदर इंटेस्टाइन में कुछ बैक्टीरियाज होते हैं, वो बैक्टीरिया किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? वो बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल है विटामिन के के प्रोडक्शन के लिए। बाकी मैकेनिज्म बाद में बात करेंगे। सेम ऐसे ही इन्फेंट और न्यूबॉर्न में क्या होता है, न्यूबॉर्न की जो इंटेस्टाइन होती है वो स्टीराइल होती है, वहाँ पर किसी प्रकार का बैक्टीरिया प्रोडक्शन नहीं होता है। तो ड्यूरिंग डिलीवरी या इन्फेंट में क्या होता है, ब्लीडिंग होने के चांसेस होते हैं। उसी ब्लीडिंग को कम करने के लिए डायरेक्टली बेबी को कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है? विटामिन के इंजेक्शन आईएम दिया जाएगा।
बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन भी मैं बोले पहले बोल रहा हूँ कि सारे क्वेश्चन बहुत सिंपल हैं लेकिन इंपॉर्टेंट भी हैं। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं जब ये एग्जाम में एक क्वेश्चन सामने आता है, दिखने में बहुत सिंपल लग रहा है कि ह्यूमन मिल्क क्या होता है, रिच इन ऑल एक्सेप्ट, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन लग रहा है, लेकिन उस टाइम पे टफ हो जाएगा जब ये एग्जाम में आपके सामने आएगा। क्वेश्चन है human milk, human milk, human milk rich in all except, इसके अलावा सारे के सारे परसेंट होते हैं ह्यूमन मिल्क में, फैट, प्रोटीन, आयरन और कार्बोहाइड्रेट। ज़्यादा इधर उधर जाना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। देखो ह्यूमन मिल्क की बात करते हैं तो फैट प्रेजेंट होता है, यस, प्रोटीन भी प्रेजेंट होता है, यस, और कार्बोहाइड्रेट भी क्या होता है, प्रेजेंट होता है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा वैल्यू भी आपको बता देता हूँ कि सब जो फैट जो होता है अप्रोक्सीमेटली 4 ग्राम के समथिंग प्रेजेंट होता है, फोर, फोर परसेंटेज बोल सकते हैं इसको, फोर परसेंटेज प्रेजेंट होता है। और जो प्रोटीन है वो अप्रोक्सीमेटली 1 परसेंटेज प्रेजेंट होता है, और 7 से 8% क्या प्रेजेंट होता है, कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होता है। सेवन टू एट परसेंट क्या है, कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होता है। इसके अलावा ये जो हंड्रेड एम एल मिल्क है, ये भी कई बार आया हुआ है, हंड्रेड एम एल मिल्क जो है वो क्या देता है, sixty to seventy kilo calorie क्या प्रोवाइड करता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है। बस एक क्वेश्चन याद रखना है, अगर यहाँ पर कंपोजिशन पूछा जा रहा है कोलेस्ट्रम का, यहाँ पर कंपोनेंट पूछा जा रहा है कोलेस्ट्रम का, कोलेस्ट्रम का मीनिंग क्या है, फर्स्ट मिल्क मदर का, और इसमें क्या होता है, यहाँ पर प्रोटीन ज़्यादा होता है, यहाँ पर प्रोटीन क्या होता है, ज़्यादा होता है, बल्कि कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, कम होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ह्यूमन मिल्क में फैट होता है, प्रोटीन होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। फैट होता है 4%, प्रोटीन होता है 1% और कार्बोहाइड्रेट होता है सेवन टू एट परसेंटेज प्रेजेंट होता है। हंड्रेड एम एल जो मिल्क होता है वो sixty to seventy M L kilo calorie क्या करता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है। कोलेस्ट्रॉल में कार-, कोलेस्ट्रॉल में क्या होता है, प्रोटीन ज़्यादा होता है और कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, कम होता है। एक और इंपॉर्टेंट लाइन, इसके अलावा 80 और 90 के आसपास जो प्रेजेंट है वो क्या प्रेजेंट होता है, वाटर प्रेजेंट होता है। वो सब क्या प्रेजेंट है, वाटर प्रेजेंट होता है। और आयरन यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा क्योंकि आयरन ह्यूमन मिल्क में प्रेजेंट नहीं होता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, ये तो मात्र और मात्र 10 रुपए का क्वेश्चन है, सुनो ध्यान से। Beti Bachao Beti Padhao programme was first launch in which state. ये क्वेश्चन कंप्लीट करने से पहले डायरेक्ट आंसर आपका इसको देना है कि सबसे कम जो रेशियो है मेल और फीमेल का जो रेशियो है 1000 की पॉपुलेशन पे, वो कौन से स्टेट का कम था? तो मेल फीमेल रेशियो कहाँ पर सबसे कम था? हरियाणा में। कहाँ पर सबसे कम था? हरियाणा में। तो इस प्रोग्राम की स्टार्टिंग भी कहाँ से की गई थी? हरियाणा से की गई थी। इस प्रोग्राम की स्टार्टिंग भी कहाँ से की गई थी? हरियाणा में की गई थी। और ये कब की गई थी? 2015 में। तो ध्यान रखना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो अभियान है वो सबसे पहले हरियाणा में स्टार्ट किया गया था और 2015 में स्टार्ट किया गया था। तो ध्यान रखना करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हरियाणा। क्वेश्चन बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट है, ईयर भी पूछा जा सकता है, 2015 प्लस स्टार्ट कहाँ से किया था?
हरियाणा से इसको स्टार्ट किया गया था। Apgar score four to six of newborn indicate. अगर किसी पेशेंट का अपगार स्कोर <clears throat> चार से छः है तो क्या बोला गया है? Severe depression, mild depression, moderate depression और नो डिप्रेशन। देखो अपगार स्कोर जो न्यू बोर्न की कंडीशन को असेस, जो न्यू बोर्न है उसके स्टेटस को देखने के लिए किया जाता है। अपगार स्कोरिंग क्यों किया जा रहा है? न्यू बोर्न के स्टेटस को देखने के लिए किया जाता है। यहाँ पर इसकी, इसका जो स्कोर है वो दस है। मैक्सिमम स्कोर कितना है? दस है। और मिनिमम स्कोर कितना है? जीरो। मिनिमम स्कोर कितना है? जीरो। तो तीन लाइन आपको याद रखना है। जीरो से लेके अगर थ्री है तो सीवियर डिप्रेशन है, तो इसको क्या बोला गया है? सीवियर डिप्रेशन। यहाँ पर इमीडिएट पेशेंट को केयर की रिक्वायरमेंट होती है। फोर टू सिक्स जो है वो क्या है? मॉडरेट डिप्रेशन। इसको अपन क्या बोल सकते हैं? मॉडरेट डिप्रेशन, ये बीच वाला है। इसके अलावा सेवन टू टेन जो है वो नो डिप्रेशन, यहाँ पर किसी भी प्रकार का डिप्रेशन पेशेंट को प्रेजेंट नहीं होता है। तो न्यूबॉर्न का स्टेटस देखने के लिए अपगार स्कोरिंग किया जा रहा है। अपगार स्कोरिंग में क्या क्या देखते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन zero to three severe depression, four to six moderate depression और seven to ten no depression. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? माइल्ड डिप्रेशन। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सॉरी, माइल्ड नहीं बोलेंगे, मॉडरेट डिप्रेशन। आंसर करेक्ट क्या हो जाएगा? मॉडरेट डिप्रेशन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अब क्वेश्चन ये है कि इसमें क्या क्या देखा जाएगा, तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि हार्ट रेट, रेस्पिरेटरी रेट, इसके अलावा कलर, बेबी का क्या देखा जाएगा? कलर देखा जाएगा। इसके अलावा रिफ्लेक्सेस चेक किया जाएगा, इसके अलावा रिफ्लेक्सेस देखा जाएगा, साथ ही मसल्स टोन भी देखी जाएगी। साथ में क्या देखा जाएगा? Muscles tone. ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इसकी क्लास आप एक बार ज़रूर समझ लेना। ये तो इसके क्या हो गए, they are the criteria. और यहाँ पर तीन कैटेगरी, वन, टू और थर्ड। यहाँ पर जीरो, वन और टू। तो मिनिमम स्कोर जीरो हो सकता है और मैक्सिमम स्कोर कितना हो सकता है? टू हो सकता है। सबसे पहले अपन रेस्पिरेशन की हार्ट रेट की बात करते हैं। अगर हार्ट रेट एब्सेंट है तो जीरो हो जाएगा। Heart rate above, heart rate अगर बिलो हंड्रेड है, हार्ट रेट अगर बिलो हंड्रेड है तो वन और अबोव हंड्रेड है तो कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। वही रेस्पिरेटरी रेट एब्सेंट, इरेगुलर और यहाँ पर कैसा आ जाएगा? रेगुलर। जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर पेशेंट का ब्लू कलर है तो जीरो स्कोर दिया जाएगा। अगर बॉडी पिंक है, बॉडी कैसा है? पिंक, और एक्सट्रीमिटीज कैसा है? ब्लू, तो वन दिया जाएगा। और पूरा बॉडी कैसा है? पिंक है, तो उस कंडीशन में टू दिया जाएगा। अब ये दो सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं, रिफ्लेक्स। रिफ्लेक्स सबसे ज़्यादा, अगर रिफ्लेक्स एब्सेंट लिखो पहले नो, तो यहाँ पर जीरो स्कोर हो जाएगा। अगर रिफ्लेक्स फेशियल एक्सप्रेशन वगैरह है, ग्रीमिसेज है, तो वन दे दिया जाएगा। और फुल रिफ्लेक्स है, कफिंग है, स्नीजिंग है और क्राइंग है, ये सब प्रेजेंट है तो यहाँ पर टू। तो ग्रीमेसिस का मीनिंग वन स्कोर हो गया। कई बार डायरेक्ट लेता है फेशियल ग्रीमेसिस प्रेजेंट है तो वन स्कोर आएगा। मसल टोन की बात करते हैं तो मसल टोन एब्सेंट हो सकता है, या फिर इसको बोल सकते हैं सम फ्लेक्शन प्रेजेंट हो सकता है, फ्लेक्शन, सम फ्लेक्शन प्रेजेंट हो सकता है। और लास्ट में क्या हो गया, लास्ट में आ जाएगा आपका एक्टिव मूवमेंट्स, लास्ट में एक्टिव मूवमेंट्स। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपगार स्कोरिंग जो है वो न्यू बॉर्न का डिप्रेशन चेक करने के लिए, उसको स्टेटस देखने के लिए किया जाता है। इसका मैक्सिमम स्कोर टेन होता है, मिनिमम स्कोर जीरो होता है। जीरो से लेकर तीन तक इसको सीवियर डिप्रेशन बोला गया है और four to six moderate depression, तो seven to ten no depression. कुछ क्राइटेरिया हार्ट रेट है, रेस्पिरेटरी रेट है, कलर है, रिफ्लेक्सेस और मसल टोन इसमें प्रेजेंट है। अब जो मिनिमम स्कोरिंग क्राइटेरिया वो जीरो है और मैक्सिमम स्कोरिंग क्राइटेरिया क्या है, टू है। तो यहाँ पर हार्ट रेट अगर एब्सेंट है तो जीरो स्कोर हो जाएगा, रेस्पिरेटरी रेट एब्सेंट है तो जीरो, कलर अगर ब्लू है पूरी बॉडी का तो जीरो रहेगा, रिफ्लेक्सेस एब्सेंट है और मसल टोन एब्सेंट है तो सब में क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। जो कंफ्यूज करने वाले हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। हार्ट रेट अगर सौ से कम है तो वन रहेगा, इरेगुलर रेस्पिरेशन है तो वन रहेगा। अगर कलर की बात करें तो बॉडी अगर पिंक है और एक्सट्रीमिटीज ब्लू है तो वन रहेगा, रिफ्लेक्सेस में ग्रीमिसेस के लिए वन रहेगा और मसल टोन में फ्लेक्शन के लिए क्या रहेगा, वन रहेगा। अगर एक्टिव मूवमेंट्स हैं तो फुल स्कोरिंग रहेगा, कफिंग स्नीजिंग रिफ्लेक्सेस हैं तो फुल स्कोरिंग रहेगा, बॉडी पूरा पिंक है तो फुल स्कोरिंग रहेगा, रेगुलर रेस्पिरेशन और हार्ट रेट सौ से ज़्यादा है तो सारे के सारे क्या कहलाएंगे, फुल अपगार स्कोरिंग। तो वहाँ पर किसी प्रकार का पेशेंट को डिप्रेशन नहीं होता है। तो ये था बहुत important Apgar score to assess the status of newborn condition. एक और अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, exclusive breast feeding refers to feeding of infant only with the breast milk for the period. Simple सा मीनिंग है कि पेशेंट को एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग दिया जा रहा है, पेशेंट को एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग दिया जा रहा है इन्फेंट ओनली विद, यानी कि कितने महीने तक सिर्फ एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग दिया जाएगा, जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या दिया जाएगा, ओनली मदर मिल्क दिया जाएगा। ओनली क्या दिया जाएगा, मदर मिल्क दिया जाएगा। तो ये एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग है वो कितने महीने तक करवानी चाहिए बेबी को, सिक्स मंथ तक। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी। बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, देख लेना एक बार और। Ergonomics is the science of, ergonomics is the science of, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है। Designing the job to fit, बस सिंपल मीनिंग है। अर्गोन, अर्गोन का मीनिंग है वर्क और नॉर्म्स मीन्स क्या है, रूल या अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स। यानी कि अगर मैं बात करता हूँ, एक एग्जांपल समझा रहा हूँ आपको कि ये एक शेप है और इसके लिए ये शेप है, तो ये शेप इसके लिए क्या होता है, फिट होता है। तो राइट वर्क और राइट जॉब और राइट वर्कर, सही काम और सही काम करने वाला। तो ये क्या है, एर्गोनॉमिक्स एक साइंस है जिसमें क्या करता है, उस वर्कर्स के लिए फिट जॉब को क्या किया जा रहा है, डिजाइन किया जा रहा है, डिजाइनिंग। तो इसको क्या बोलते हैं, एर्गोनॉमिक्स। ट्रेनिंग इसमें नहीं है, ऑक्यूपेशनल डिजीज को प्रिवेंट नहीं करता है, और रिक्रूटिंग, ये डी ऑप्शन है, सॉरी, एम्प्लॉयज़ को रिक्रूट ये नहीं करता। तो यहाँ पर क्या रहेगा, राइट वर्क और राइट एम्प्लॉय, ये दोनों है फिट जॉब फिट देखने के लिए, इसको अपन क्या बोलते हैं, तो designing the job to fit the workers, एक उस आदमी के लिए सही जॉब का सर्च करना क्या कहलाएगा, that is called ergonomics. Commonest side effect of copper T बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉपर टी जो है वो इंट्रा यूटेराइन डिवाइस है। कॉपर टी जो है इंट्रा यूटेराइन डिवाइस है। ये कॉपर टी 200 है, कॉपर टी 260 है, कॉपर टी 380 है। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ये किसके आधार पे बनाए गए हैं कि कितने एम एम स्क्वायर एरिया में, कितने एम एम स्क्वायर एरिया के अंदर कॉपर उस पर क्या किया गया है, कॉपर वायर लपेटा गया है। कॉपर वायर क्या किया गया, लपेटा गया। इसी के आधार पर इनकी क्लास बना दी गई है। तो स्पेशली सबसे बड़े ड्यूरेशन और रिलायबल जो है वो टेन ईयर्स तक कैरी करता है, थ्री एटी, कॉपर टी थ्री एटी, ये सबसे लंबे टाइम तक इसको कैरी करता है और सबसे most common copper T use किया जाने वाला कॉपर टी है। दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पर कि कॉपर टी का साइड इफेक्ट यहाँ पर पूछा है, तो मैंने बोला कि इंट्रा यूट्राइन डिवाइस है। इंट्रा यूट्राइन डिवाइस का मीनिंग क्या हो गया, ये डिवाइस को क्या किया जाएगा, इंसर्ट किया जाएगा, और इंसर्ट किया जाएगा तो टिश्यूज में जाके क्या होगी, इम्प्लांट होगी या अटैच होगी। इसकी वजह से कॉमनेस्ट साइड इफेक्ट क्या रहेगा यहाँ पर, तो जितने भी इम्प्लांटेबल कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस हैं उनमें सबका मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन क्या रहेगा, ब्लीडिंग। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ब्लीडिंग हो जाएगा। इसके अलावा कॉमनेस्ट पूछा हुआ कि पेन भी होता है, वेजाइनल भी होता है, इन डिस्चार्ज हो सकता है, पेल्विक इन्फ्लेमेशन भी प्रेजेंट हो सकता है। तो commonest side effect of copper T is bleeding. Very important. Grey baby syndrome is caused by, grey baby syndrome वैसे तो डायरेक्ट आंसर इसका होना चाहिए। ये कुछ एंटीबायोटिक्स हैं, वैनकोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, एम्फोटेरिसिन बी और क्लोरमफेनिकोल। अगर क्लोरमफेनिकोल की अपन बात करते हैं <clears throat> सो क्लोरमफेनिकोल क्या है, ये एक मैन एंटी माइक्रोबियल एजेंट है, main anti microbial agent, main anti microbial agent है। ये क्या करता है कि इस ड्रग्स को अगर बेबी को दिया जा रहा है, इन्फेंट को अगर दिया जा रहा है, ऐसी कंडीशन में क्या करता है कि लीवर एंजाइम्स <coughs> लीवर एंजाइम्स को डाइजेस्ट प्लस मेटाबोलाइज नहीं कर पाते हैं। क्लोरमफेनिकोल को लीवर एंजाइम्स का डाइजेस्ट और मेटाबोलाइज नहीं कर पाते हैं। इसकी वजह से ये क्या कोज करता है, ये साइनोसिस कोज करता है। क्या कोज करता है, साइनोसिस कोज करता है। साथ में साइनोसिस, साइनोसिस कोज करता है, हाइपोटेंशन कोज करता है, साथ में क्या कोज करता है, हाइपोटेंशन कोज करता है, और इसके अलावा इवन दो यहाँ पर पेशेंट का क्या कर सकता है, डेथ भी कोज कर सकता है। तो ये इसका एक कॉमन साइड इफेक्ट है क्लोरैम्फेनिकॉल का। तो ग्रे बेबी सिंड्रोम जो है वो किसका साइड इफेक्ट हो गया, ग्रे बेबी सिंड्रोम का। Very very important. Punnett square is useful for, Punnett square is useful for. एक डायग्राम आपने बचपन में देखा होगा इस तरीके से कि यहाँ पर ए लिया गया है, ओ लिया गया है, बी लिया गया है, यहाँ पर ए लिया गया है, बी लिया गया है, ओ लिया गया है। अब इसमें ऑफ स्प्रिंग देखना, A O, A O, B A, A B, O B और बी। साइनोसिस, साइनोसिस कोज करता है, हाइपोटेंशन कोज करता है, साथ में क्या कोज करता है, हाइपोटेंशन कोज करता है, और इसके अलावा इवन दो यहाँ पर पेशेंट का क्या कर सकता है, डेथ भी कोज कर सकता है। तो ये इसका एक कॉमन साइड इफेक्ट है क्लोरैम्फेनिकॉल का। तो ग्रे बेबी सिंड्रोम जो है वो किसका साइड इफेक्ट हो गया, ग्रे बेबी सिंड्रोम का। Very very important. Punnett square is useful for, Punnett square is useful for. एक डायग्राम आपने बचपन में देखा होगा इस तरीके से कि यहाँ पर ए लिया गया है, ओ लिया गया है, बी लिया गया है, यहाँ पर ए लिया गया है, बी लिया गया है, ओ लिया गया है। अब इसमें ऑफ स्प्रिंग देखना, A O, A O, B A, A B, O B और बी बी, इसके अलावा ए ओ, ओ ओ और बी ओ। इस प्रकार का डायग्राम आपने देखा होगा। ये सब क्या करने के काम में आते हैं, ये ऑफ स्प्रिंग, ये क्या काम करते हैं? ये मोस्टली ये डायग्राम जो क्रॉस ब्रीडिंग है, क्रॉस ब्रीडिंग है उसका ऑफ स्प्रिंग में किस प्रकार का जीनोटाइप रहेगा, ऑफ स्प्रिंग में किस प्रकार का जीनोटाइप, जीनोटाइप का मीनिंग क्या है कि नेक्स्ट जनरेशन में किस प्रकार का जीनो जीन्स रहेंगे, जीनोटाइप्स रहेंगे, वो एनिमल्स में भी हो सकता है, प्लांट्स में भी हो सकता है। तो मेन काम इस पुनेट स्क्वायर का क्या है, to determine the probability, to determine the probability of offspring कि किस प्रकार का जीनोटाइप, स्पेशली आप ध्यान रखो क्या देखने काम आता है, जीनोटाइप देखने काम आता है। तो यहाँ पर ऑप्शन है to determine the probability of a offspring having a particular genotype, yes. To determine the incidence of disease condition, नहीं, डिजीज कंडीशन का इंसिडेंस देखने के लिए पुनेट स्क्वायर काम में नहीं आता है। To determine the surveillance of disease condition, no. To determine the outcome of disease condition, नहीं, ये इसमें नहीं दे। तो यहाँ पर पेशेंट का जीनोटाइप देखने के लिए काम आता है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 1, टू डिटरमाइन द जीनोटाइप। तो पुनेट स्क्वायर जीनोटाइप देखने काम आता है। Leading cause of blindness India, direct answer cataract, it is the only option. इसके अलावा अगर बात करते हैं सेकंड और थर्ड की, तो यहाँ पर रिफ्रैक्टिव एरर्स हो सकता है, रिफ्रैक्टिव एरर हो सकता है, या फिर एक और क्या हो सकता है, ग्लूकोमा, जिसको silent killer, silent thief of sight बोला गया, साइलेंट थीफ ऑफ साइट बोला गया। तो ये करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, cataract, leading cause of blindness in India. Very good question. Universal precaution is used for blood, semen, amniotic fluid, न कि ये चार। इसके अलावा अगर पूछा गया पेरिटोनियल फ्लूइड, इसके अलावा अगर पूछा जाता है पेरिटोनियल फ्लूइड, इसके अलावा पूछा जाता है पेरिकार्डियल फ्लूइड, इसके अलावा पूछा जाता है साइनोवियल फ्लूइड, इसके अलावा अगर पूछा गया है पेरिटोनियल फ्लूइड, इसके अलावा ऑप्शन आता है सीएसएफ। जितने भी बॉडी के फ्लूइड्स हैं, भले वो इन्फेक्टेड हो नॉन इन्फेक्टेड हो, इन सब केस में अपन को क्या यूज करना है, यूनिवर्सल प्रिकॉशन यूज करना है। तो यहाँ पर ब्लड है, सीमन है, एमनियोटिक फ्लूइड है, ऑल। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑल हो जाएगा। तो जितने भी फ्लूइड्स बॉडी के हैं उन सब अपन को क्या यूज करना है, यूनिवर्सल प्रिकॉशन काम में लेना है। Next question, most potential agent that can be used bioterrorism. देखो ये मीनिंग आपको समझना बहुत जरूरी। बायोटेररिज्म का मतलब क्या है कि जानबूझकर, जानबूझकर बैक्टीरिया, वायरस और अदर बायो एजेंट्स और अदर बायो एजेंट, इनको लोगों में क्या करना, स्प्रेड करना और लोगों को क्या करना, प्रभावित करना, ये क्या कहलाएगा, बायोटेररिज्म कहलाता है। अब इसमें सबसे जो मोस्ट पोटेंशियल जो है वो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या रहेगा, Clostridium botulinum. Clostridium botulinum, because ये सीधा और सीधा किस पे इफेक्ट करता है, नर्व को इफेक्ट करता है और उसके बाद में क्या कॉज करता है, मसल पैरालिसिस। ये क्या कॉज करता है, मसल पैरालिसिस। बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ड्रॉपलेट यानी कि पेशेंट को <clears throat> थ्रू द स्मेल सूंघ के लिया जा सकता है, ड्रॉपलेट के रूप में रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के थ्रू लिया जा सकता है, या फिर इसको फूड में भी क्या किया जा सकता है, दिया जा सकता है। तो एक तरीके से पेशेंट को क्या करने काम आता है, बेहोश करने के काम में आता है। तो बायोटेररिज्म का सबसे मोस्ट कॉमन ये रहेगा क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिज्म। सबसे पोटेंशियल क्यों बोला गया इसको, क्योंकि ये सीधा का सीधा सीएनएस पे इफेक्ट करता है और सीएनएस पे इफेक्ट करने के बाद नर्व को डैमेज करके मसल्स को क्या करता है, पैरालिसिस कॉज करता है, इसलिए इसको बायोटेररिज्म। तो जानबूझ के वायरस बैक्टीरिया और लोगों में फैलाना और उनको प्रभावित करना, ये क्या कहलाएगा आपका, बायोटेररिज्म कहलाएगा। अगला question, kala azar is transmitted by Aedes mosquito, tsetse fly, sand fly और माइट्स। बहुत इंपॉर्टेंट है। काला आजार जो है वो मोस्टली किसके द्वारा होता है, that is sand fly. Correct answer क्या है, सैंड फ्लाई, काला आजार। एक और इंपॉर्टेंट लाइन जो पूछा गया, हाउस फ्लाई। हाउस फ्लाई कौन फैलाता है? हाउस फ्लाई क्या फैलाता है? हाउस फ्लाई फैला रहा है टाइफाइड और पैराटाइफाइड, टाइफॉइड और पैरा टाइफॉइड फैलाता है हाउस फ्लाई। तो kala-azar, sand fly, house fly, typhoid. इसके अलावा एक और <clears throat> testis fly, testis fly ये क्या करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्लीपिंग सिकनेस कोज करता है। ये भी क्वेश्चन आया हुआ कई बार एकदम, स्लीपिंग सिकनेस कोज करता है। ये क्या कोज करता है, स्लीपिंग सिकनेस कोज करता है। अब यहाँ पर एक और है, ईच माइट्स क्या करते हैं, ये माइट्स क्या करते हैं, ईच माइट्स इनका काम है इसके बीच, ये क्या फैलाते हैं, ये इसके बीच करते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट है मॉस्किटो मलेरिया। मॉस्किटो क्या कोज करता है, मलेरिया कोज करता है। तो और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आगे अपन डिस्कस करेंगे, लेकिन आज के लिए काफ़ी है। Thank you very much.